Hello and welcome to Great Online Academy. मेरा नाम है रविंद्र। दोस्तों, आज के इस वीडियो में हम लोग डिस्कस करने वाले हैं four C's of marketing. Last video में हम लोग ने four P's of marketing mix को डिस्कस किया था। वहाँ पे मैंने बताया था कि फोर पीस का जो लिमिटेशंस है उससे एक नए मॉडल का जन्म हुआ है फोर सीज, जो हम लोग नेक्स्ट वीडियो में डिस्कस करेंगे। तो फोर सीज मॉडल इस वीडियो में हम लोग डिस्कस करने वाले हैं, ये क्यों इवॉल्व हुआ और फोर पीस की जो लिमिटेशंस थी उनको फोर सीज मॉडल किस तरीके से ओवरकम करता है। इसके बाद हम लोग देखेंगे कि PESTEL Analysis क्या है। जैसे हम लोगों ने फाइव फोर्सेस पढ़ी थी, पोर्टर्स की फाइव फोर्सेस, वो क्या करती है, किसी भी मार्केट के एक्सटर्नल इन्वायरमेंट को कंट्रोल करती हैं। तो इसी तरीके से किसी भी बिजनेस के एक्सटर्नल इन्वायरमेंट को जो मैक्रो लेवल पे होते हैं, जो स्मॉल माइक्रो लेवल पे हैं उनकी बात हम लोग नहीं करेंगे। जो मैक्रो लेवल के फैक्टर्स हैं जो किसी भी बिजनेस के एक्सटर्नल इन्वायरमेंट को कंट्रोल करती हैं वो हम लोग जानेंगे PESTEL Analysis से। इसके बाद हम लोग डिस्कस करेंगे एडवर्टाइजमेंट का AIDA मॉडल क्या है। AIDA मॉडल बहुत ही फेमस है, मैक्सिमम जो एडवर्टाइजिंग कंपनी है वो AIDA मॉडल का ही यूज़ करती हैं। बट AIDA मॉडल के भी कुछ लिमिटेशंस हो गए हैं, इसलिए कुछ New Developments हुए हैं AIDA मॉडल में, इसको भी हम लोग डिस्कस करेंगे। और लास्ट में इकोनॉमिक्स से रिलेटेड हम लोग Planning Commission और NITI Aayog के बारे में जानेंगे। जो हमारे फाइव इयर्स प्लान है, जो टोटल ट्वेल्व फाइव इयर्स प्लान आए हैं 2017 तक, जितने भी हमारे ट्वेल्व फाइव इयर्स प्लान हैं वो सभी Planning Commission ने ही बनाए हैं। तो Planning Commission क्या है वो हम लोग जानेंगे और Planning Commission को डिसॉल्व करके एक नई बॉडी को बना दिया गया NITI Aayog. तो NITI Aayog किस मकसद से बनी है और NITI Aayog किस तरीके से काम करता है, इन सभी पॉइंट्स को समझने के बाद हम लोग को इकोनॉमिक्स के जो हम लोग के फाइव इयर्स प्लान है जो नेक्स्ट वीडियो में हम लोग लेके आएंगे और उसको समझेंगे। तो उसके लिए हम लोग को Planning Commission और NITI Aayog को अच्छे तरीके से जानना बहुत ही ज़्यादा ज़रूरी है। ये वीडियो हमारा कुछ बेसिक्स को यूज़ करने वाला है। जब भी मैं आपको सभी पॉइंट समझाऊंगा तो कुछ बेसिक फैक्ट्स का भी इस्तेमाल करूंगा, इसलिए जिन बच्चों ने मार्केटिंग और इकोनॉमिक्स के बेसिक्स को नहीं समझा है अभी तक, वो लास्ट के जितने भी हमारे वीडियोस हैं उनको देख के आएँ। और हमारे अभी टोटल चार वीडियोस और आएंगे। ये लेक्चर नंबर एट है, टोटल ट्वेल्व या तो फिर टोटल थर्टीन लेक्चर्स में इकोनॉमिक्स और मार्केटिंग कंप्लीट मैं ख़त्म कर दूंगा।
एग्ज़ाम आप लोग का बहुत ही पास है, अगर वो सितंबर में होता है तो हम लोग को ये सारी चीज़ें जल्दी ख़त्म करनी पड़ेंगी, और अगर अक्टूबर में एग्ज़ाम होता है तो भी आपके लिए रिवीजन के लिए जो टाइम है वो सफिशेंट मिलना चाहिए। इसीलिए अब जितने भी लेक्चर्स आएंगे ये सभी लेक्चर्स लंबे होंगे, आप लोग टाइम को मैनेज करिए, टॉपिक्स को हम लोग जल्दी ख़त्म करने की कोशिश करेंगे। तो चलिए इन सभी टॉपिक्स को हम लोग स्टार्ट करते हैं। अगर आपने अभी तक हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो आप प्लीज़ इसे अभी सब्सक्राइब कर लीजिए, ताकि मेरे द्वारा दी गई हर एक वीडियो की नोटिफिकेशन आपको टाइम पर मिलती रहे। चलिए तो सबसे पहले हम लोग डिस्कस करते हैं हमारे पहले topic four C's of marketing. देखिए लास्ट वीडियो में मैंने आपको four P's of marketing mix पढ़ाया है, उसमें मैंने हर एक पी को बहुत ही डिटेल में समझाया है और ये भी कहा था कि ये जो सारे पीस हैं ये आपस में रिलेटेड होते हैं, कोई भी एक पी का decision company without considering the other P नहीं करती है। किसी भी एक पी की स्ट्रेटजी को कंपनी हमेशा दूसरे पी को ध्यान में रखते हुए बनाती है। ये सारी टॉपिक जो है लास्ट वीडियो में हम लोग ने कवर किए। वहाँ पे हम लोग ने एक बात की थी कि फोर पी की कुछ ऐसी लिमिटेशंस हैं जिसको सेवन पी मॉडल से रिप्लेस किया गया था। 1960 में सबसे पहले फोर पी मॉडल आया था और 1980 में सेवन पी मॉडल आया जो सर्विस सेक्टर के लिए बना था। सेवन पी मॉडल जो है सर्विस सेक्टर की कंपनियां आज भी इस्तेमाल करती हैं। अब एट पी मॉडल भी आ गया है, कुछ सर्विस सेक्टर कंपनियां एट पी मॉडल भी फॉलो करती हैं। तो ये जो फोर पी है और फोर सी है जिसका डिस्कशन और जिसका डिफरेंस हम लोग समझने वाले हैं, ये किस तरीके से आपस में रिलेटेड है और क्यों फोर पी मॉडल जब पहले से मौजूद था तो फोर सी को लाने की जरूरत पड़ी। तो इसको समझने के लिए एक बात को समझिए, जिस तरीके से फोर पी मॉडल में कमियां पाई गई और सेवन पी मॉडल को लाया गया, उसी तरीके से फोर पी मॉडल को जो भी उसकी कमियां थी, उसकी क्या कमियां थी ये बताने वाला कोई नहीं था। सेवन पी मॉडल ला दिया गया, बट फोर पी मॉडल की क्या कमियां हैं ये बताने के लिए कोई भी ऐसा इकोनॉमिस्ट, कोई भी ऐसा मार्केटिंग एड्स का पर्सन ऐसा नहीं आया था जिसने फोर पी को रिप्लेस करने की कोशिश की। तो ये सबसे पहला जो स्टेप लिया गया वो 1990 में लिया गया और ये लिया लॉटन बॉर्न ने। लॉटन बॉर्न ने 1990 में एक आर्टिकल लिखा एडवर्टाइजिंग एज में। यहाँ पे इन्होंने किस तरीके से फोर पी को रिप्लेस किया, इन्होंने जो हमारा प्राइस है या प्रोडक्ट है, हर एक पी उसके लिए एक सी निकाला जिसमें उसके जो डिफरेंस है फोर पी और फोर सी में उसको डिटेल में समझाया।
फोर पी मॉडल जो था वो बिजनेस सेंट्रिक था, वो किसी भी कंपनी के लिए था और किसी भी कंपनी के मुनाफे को बढ़ाने के लिए था। बट वो हमेशा ये ध्यान रखता था कि कंपनी कोई प्रोडक्ट बनाती है तो उसको कैसे बेचे। बट जो फोर सी मॉडल है वो इस तरीके से है कि कस्टमर को जो प्रोडक्ट चाहिए वो कंपनी कैसे बनाए। इस दोनों डिफरेंस को आप लोग समझे होंगे। फोर पी में पहले जो कंपनी प्रोडक्ट बनाती है उसको किस तरीके से बेचे और फोर सी में किस तरीके से कंपनी उस प्रोडक्ट को बनाए जो कस्टमर की वांट है। तो फोर सी मॉडल में कस्टमर को सेंटर में रखा जाता है और फोर पी मॉडल में बिजनेस को सेंटर में रखा जाता है। इस मेन डिफरेंस को आप लोग ध्यान रखें। एग्जाम पॉइंट ऑफ व्यू से ये मेन डिफरेंस डायरेक्टली पूछा जाता है। अभी सेल्स के एग्जाम में फोर सी मॉडल से एक क्वेश्चन आया था, उसको हम लोग डिस्कस करेंगे। तो फोर सी मॉडल अगर dfccil exam में आता है, इसको हम लोग डिटेल में समझेंगे ताकि जो भी क्वेश्चन आता है आप लोग का ना छूटे। तो एक एक करके सभी सी को हम लोग को समझना पड़ेगा, तभी हम लोग ये समझ सकते हैं कि किस तरीके से हर एक सी फोर पी मॉडल से ज़्यादा बेहतर है। फर्स्ट सी है हमारा consumer want and needs. Consumer want and needs ये प्रोडक्ट को रिप्लेस करता है। जो हमारा फोर पी मॉडल है उसके प्रोडक्ट को फोर सी में consumer want and needs replace करता है। कंज्यूमर वांट एंड नीड्स का मतलब है कि कंपनी को वही प्रोडक्ट बनाना चाहिए जो कंज्यूमर डिमांड करते हैं। कंज्यूमर के हिसाब से ही कंपनी को प्रोडक्ट बनाना चाहिए। ऐसा नहीं होना चाहिए कि कंपनी पहले प्रोडक्ट बना ले और पता चला मार्केट में उसकी डिमांड ही नहीं है और कंपनी उसके लिए सेलिंग स्ट्रेटजी बनाएगी तो वो कभी भी सक्सेसफुल नहीं हो सकता। हम किसी भी ऐसे चीज़ में सक्सेसफुल नहीं हो सकते जिसका कोई स्कोप ही ना हो। तो अगर company consumer want and needs के हिसाब से प्रोडक्ट बनाती है तो उसका प्रोडक्ट सक्सेसफुल होगा। तो फोर पीस में जब कंपनी प्रोडक्ट बनाती थी तो वो अनसक्सेसफुल हो जाते थे, क्योंकि वहाँ पे कस्टमर को सेंटर में रखकर कंज्यूमर वांट एंड नीड्स के हिसाब से प्रोडक्ट बनाने की सलाह नहीं दी गई थी। अगर हम लोग एग्जाम्पल की बात करें तो नोकिया ने फोर पी मॉडल को फॉलो किया था और नोकिया ऐसे फोन्स बनाती थी जिसमें विंडोज़ का ऑपरेटिंग सिस्टम रहता था। जब पूरे दुनिया में एंड्रॉयड सिस्टम चल रहा था, सभी लोग एंड्रॉयड की डिमांड करते थे, सारे जो एप्लीकेशन है वो एंड्रॉयड स्टोर पे ही रहते थे। उस वक्त नोकिया ऐसे फ़ोन्स को लाती थी, विंडोज़ फ़ोन को, जिसके स्टोर में कोई भी एप्लीकेशन ऐसा नहीं मिलता था जो हमारे यूज़ में हमारे काम को ईजिली आसान बना सके। इस तरह के उसके स्टोर में एप्लीकेशंस भी नहीं रहते थे और एंड्रॉयड में जितने एप्लीकेशंस होते थे उससे लोगों को ज़्यादा बेनिफिट दिखता था। किसी भी चीज़ को वो ईजिली अपने लाइफ में आसानी से हैंडल कर सकते थे। बट नोकिया के फ़ोन्स ऑपरेटिंग सिस्टम ही ऐसा बनाए थे कि उनका फ़ोन कम्प्लीटली फेल कर दिया।
नेक्स्ट सी है कॉस्ट टू सेटिस्फाई। देखिए अगर हम लोग फोर पी में बात करें तो फोर पी में प्राइस को हमेशा लो रखने की सलाह दी जाती है, बट जो हमारा फोर सी मॉडल है इसमें कॉस्ट टू सेटिस्फाई वर्ड इस्तेमाल किया जाता है। कंपनी को हमेशा उस कॉस्ट को रखना चाहिए, उस हिसाब से अपने कॉस्ट को चुनना चाहिए जिस तरीके से कस्टमर को उसके प्रोडक्ट से सेटिस्फैक्शन मिलता है। जो भी हम लोग कॉस्ट तय करेंगे ये इस चीज़ पे डिपेंड होगा कि किसी भी इंसान को कितना समय खर्च करना पड़ा आपके जैसा प्रोडक्ट प्राप्त करने के लिए। आपने जो प्रोडक्ट बनाया है क्या वो हर जगह मार्केट में पहले से अवेलेबल है? अगर वो प्रोडक्ट अवेलेबल नहीं है तो उसका कॉस्ट आपको ज़्यादा रखना चाहिए, ना कि कम। इसी तरीके से अगर आप ज़्यादा वैल्यूज़ को प्रोवाइड कर रहे हैं या फिर आपकी कंपनी की जो वैल्यू है वो लगातार बढ़ती जा रही है तो आपको अपना कॉस्ट भी बढ़ाना चाहिए, ना कि घटाना चाहिए। अगर आपके क, कस, जो कस्टमर है आपके प्रोडक्ट से टोटली सेटिस्फाई होते जा रहे हैं तो आपको अपने प्राइस को हमेशा रेस करना चाहिए, ना कि कभी घटा देना चाहिए। अगर आप घटा दोगे तो जो कस्टमर सेटिस्फैक्शन है वो लो हो जाता है। कस्टमर जो भी वैल्यूज़ लेते हैं उनको तभी उन वैल्यूज़ की जो कीमत है वो समझ में आती है जब उसके लिए वो प्रॉपर कॉस्ट पे करते हैं। इसी तरीके से जो कस्टमर का कॉन्साइंस है, जो उसका विवेक है, अगर वो आपके प्रोडक्ट को चुनने की सलाह देता है, अगर ज़्यादा से ज़्यादा लोग ये मानते हैं कि हमको इस कंपनी का प्रोडक्ट ही चुनने का या इस कंपनी का प्रोडक्ट ही मुझे पसंद आता है, तो उसी के हिसाब से आपको अपने कॉस्ट को रखना चाहिए। अगर आपके प्रोडक्ट की डिमांड ज़्यादा है मार्केट में तो आपको प्राइस ज़्यादा रखना चाहिए। हमेशा लो प्राइस पे ही कंसंट्रेट करके प्रोडक्ट को नहीं बेचना चाहिए। फोर पी की सबसे बड़ी लिमिटेशन यही थी कि वो हमेशा लो प्राइस रखने की सलाह देता था, सिर्फ अपने कॉम्पिटिटर से लो प्राइस रखना है, सिर्फ इसकी सलाह फोर पी में दी गई थी। बट फोर सी में बहुत ऐसी सारी चीज़ें हैं जो हम लोग अगर ध्यान रखें तो हम लोग प्रॉपर कॉस्ट में अपने प्रोडक्ट को बेच सकते हैं। सबसे अच्छा एग्जाम्पल, जैसे अभी हम लोग ने पीछे बात की नोकिया फोर पी को फॉलो करके फेल कर गया, इसी तरीके से जो हमारी एप्पल कंपनी है इसने फोर सी मॉडल को फॉलो किया और आज के समय में एप्पल बहुत ही सक्सेसफुल है। एप्पल में जो भी आप प्रोडक्ट देखें वो हमेशा हाई कॉस्ट में ही रहते हैं और उसके प्रोडक्ट दो प्रोडक्ट के बीच में आपको जल्दी डिस्काउंट भी नहीं मिलेगा क्योंकि बहुत ही रेयर मार्जिन रखा जाता है। अगर आपको चार जी बी का फ़ोन अगर एक हज़ार डॉलर का मिल रहा है तो आठ जी बी का फ़ोन आपको बारह सौ डॉलर का मिलेगा। तो इतना लो मार्जिन रखा जाता है कि कोई भी डिस्काउंट भी नहीं दे सकता किसी भी चीज़ में। लोग डायरेक्टली उसके अपर प्रोडक्ट को खरीद लेंगे और डिस्काउंट वगैरह के कभी डिमांड भी नहीं करते हैं। तो एप्पल बहुत अच्छे तरीके से अपने कॉस्ट को बनाता है। फोर सी मॉडल एप्पल के लिए मोस्ट सक्सेसफुल मॉडल साबित हुआ है, इस बात को आप लोग ध्यान रखिएगा।
एप्पल से रिलेटेड आपके एग्जाम में क्वेश्चन आया था कि एप्पल का टैग लाइन क्या है, थिंक डिफरेंट। तो टैग लाइन से रिलेटेड जितने भी हमारे क्वेश्चंस बन सकते हैं, इसमें मेरा एक सेपरेट लेक्चर आएगा। जितनी भी हमारी इंपॉर्टेंट कंपनीज है, जो मोस्ट इंपॉर्टेंट कंपनीज और जिनके नाम शॉर्ट होते हैं, जिनके टैगलाइंस भी शॉर्ट होते हैं, उनसे रिलेटेड एग्जाम में क्वेश्चन आने की चांसेस ज़्यादा होती हैं। सभी को हम लोग कवर करेंगे। फिलहाल जो हम लोग बात कर रहे हैं फोर सी की, इसमें जो दो सी हम लोग ने समझा, इसको आप एग्जाम पॉइंट ऑफ व्यू से याद रखिए। फोर सी में जो तीसरा सी है वो है convince to buy. Convince to buy place को रिप्लेस करता है। कन्वेंस टू बाय एक ऐसा प्रोसीजर है जिसमें यह देखा जाता है कि कोई भी हमारा कस्टमर प्रोडक्ट तक एक्सेस हो पा रहा है कि नहीं, उसको प्रोडक्ट की जो रीच है वो मिल पा रही है कि नहीं। कन्वेंस टू बाय प्लेस पे आधारित नहीं है। प्लेस में जो होता था किसी भी प्रोडक्ट को बेचने की जगह की बात की जाती थी, बट कन्वेंस टू बाय में हम उस प्रोसीजर की बात करते हैं जिससे हम कस्टमर को अपना प्रोडक्ट पहुंचा सकते हैं। जैसे आज के समय में आप देखिए, आज के समय में आप अमेज़ॉन, फ्लिपकार्ट किसी से भी अगर कोई चीज़ ऑर्डर करते हैं तो आपको डिलीवरी जो मैन है वो घर पे आके वो चीज़ दे के जाता है। तो ये क्या है, आप किसी भी सामान को बिना किसी जगह पे गए आसानी से खरीद सकते हैं। इस ऑनलाइन शॉपिंग की कल्पना लॉटन बॉन्ड ने 1990 में ही कर ली थी। तो 1990 में लॉटन बॉन्ड का जो विजन था वो बहुत आगे तक का था। कन्वेंस टू बाय इसी चीज़ को दर्शाता है। आज के समय में जो ऑनलाइन मार्केटिंग है वो कन्वेंस टू बाय से हम लोग समझ सकते हैं। एक बात आप लोग इसमें और ध्यान रखिए, कन्वेंस टू बाय एक ऐसी चीज़ है जो प्लेस से बिल्कुल डिफरेंट है, इसका प्लेस से कोई भी रिलेशन नहीं है। कन्वेंस टू बाय एक एडवांस्ड फॉर्म है प्रोडक्ट को बेचने का, बल्कि प्लेस शॉप्स को रिप्रेजेंट करता है, किसी सुपर मार्केट को रिप्रेजेंट करता है, बट कन्वेंस टू बाय एक प्रोसीजर है जिससे आप प्रोडक्ट को एक्सेस कर सकते हैं किसी वेबसाइट, किसी भी ऐसी जगह से जहां पे आप उसको खरीद सकें। फोर सी का जो लास्ट सी है वो है कम्युनिकेशन। कम्युनिकेशन जो है वो पी के प्रमोशन को रिप्लेस करता है। फोर पी का जो प्रमोशन है वो एक वन वे कन्वर्सेशन था जिसमें गली गली मोहल्ले या कहीं पे भी जाके कंपनियां अपना भोंपू बजा के सभी लोगों को डिस्टर्ब करके जिनको उन चीज़ों की ज़रूरत है चाहे नहीं है वो सभी लोगों को प्रमोशन करती थी। एडवर्टाइजमेंट भी जो टीवीज पे हम लोग देखते हैं वो फोर पी का प्रमोशन का ही मॉडल है, बट जो कम्युनिकेशन है इसमें टू वे कन्वर्सेशन किया जाता है जिसमें आप जब भी किसी भी कंपनी का ऐड देखते हैं तो वो ऐड आपसे कोई इन्वॉल्वमेंट मांगता है। वो ऐड आपसे या तो किसी फॉर्म को भरने के लिए कहेगा या तो आपसे ये कहेगा कि आप इस पे हमारा रिव्यू दीजिए कि ये जो ऐड है इसमें आप लोग किस तरीके से सोचते हैं कि प्रोडक्ट आपके लिए बेनिफिशियल है। या तो कंपनी जो फर्स्ट बायर्स होते हैं, फर्स्ट हंड्रेड बायर्स, जब भी कोई कंपनी के प्रोडक्ट को लॉन्च करती है तो फर्स्ट हंड्रेड बायर्स को किसी सामान को सस्ता देती है, तो उससे भी क्या होता है कि टू वे कम्युनिकेशन होता है। तो टू वे कन्वर्सेशन जो है वो कम्युनिकेशन है, फोर सी मॉडल का फोर्थ सी है ये। और ये एक ऐसा तरीका है जिससे कंपनी को हर एक जो जानकारी है कस्टमर की वो पता चलती है। सीआरएम में आप लोग कस्टमर बेस बहुत ही अच्छे से पढ़ रहे होंगे, तो कम्युनिकेशन के थ्रू कस्टमर बेस को अपने बढ़ाया जाता है और कस्टमर सेटिस्फैक्शन में सबसे ज़्यादा हेल्प करता है। चलिए अब हम लोग समझते हैं कि PESTEL Analysis क्या है। देखिए, पेस्टल का फुल फॉर्म है political, economic, social, technological, environmental and legal. PESTEL analysis किसी भी कंपनी को हेल्प करता है जब कोई बिजनेस या कोई भी कंपनी अपने आप को स्टैब्लिश करना चाहती है। PESTEL Analysis हर एक कंपनी, हर एक बिजनेस को स्टैब्लिश करने में मदद करता है और एक साथ एक इंसान को ये पता चल जाता है कि उनको किन छह चीज़ों पे रेगुलरली रिस्क और जो हमारे फैक्टर्स हैं उनको एनालाइज करना है। तभी हम किसी भी कंपनी को प्रॉपर इस्टेब्लिशमेंट के साथ खड़ा कर सकते हैं। कंपनी जिस तरीके से हम चाहते हैं, जिस तरीके का प्रॉफिट चाहते हैं, अगर हम उस तरीके से अपनी एनालिसिस करते हैं PESTEL Analysis से, तो हम उस कंपनी को उस वे में इस्टेब्लिश कर सकते हैं। तो PESTEL Analysis किसी भी कंपनी के मैक्रो एनवायरनमेंट की बात करता है। माइक्रो एनवायरनमेंट के लिए फाइव जो पोर्टर्स के फोर्सेस हैं, जिसके बारे में हम लोग पहले के वीडियो में बात कर चुके हैं। जो भी बच्चे मेरा वीडियो रेगुलरली फॉलो करते हैं उनको पोर्टर्स फाइव फोर्स एनालिसिस बिल्कुल अच्छे से याद होगा कि किसी भी मार्केट के जो परमानेंट फोर्सेस हैं वो पोर्टर्स फाइव फोर्स एनालिसिस से पता चलता है। लेकिन मार्केट के जो इमीडिएट इन्वायरमेंट है सिर्फ उन्हीं के बारे में पोर्टर्स फाइव फोर्स एनालिसिस से पता चलता है। कोई भी कंपनी अपने इमीडिएट इन्वायरमेंट को टास्क इन्वायरमेंट कहती है। टास्क इन्वायरमेंट के बारे में अगर कंपनी पता करना चाहती है कि सप्लायर्स उसके कहीं और तो नहीं जा रहे हैं, जो बायर्स है वो कैसे बिहेव कर रहे हैं, और जो हमारे कंपिटेटिव है, जो हमारी कंपिटेटिव कंपिटेटिव राइवलरी है उसके बारे में कंपनी अगर पता करना चाहती है तो पोर्टर के फाइव फोर्स एनालिसिस को समझती है। बट अगर कंपनी ये देखना चाहती है कि हमको जब अपने कंपनी को स्टैब्लिश करना है तो हमें किस किस फैक्टर्स का ध्यान रखना पड़ेगा, तो उस चीज़ को हम लोग एनालाइज करते हैं PESTEL Analysis से। इस डिफरेंस को आप लोग बिल्कुल अच्छे से समझ लीजिए। इस पे क्वेश्चंस कई बार आता है कि मैक्रो एनवायरनमेंट को एनालाइज करने के लिए कौन सा टूल इस्तेमाल होता है, तो कई बच्चे उस पर पोर्टर्स फाइव फोर्स एनालिसिस टिक मार के चले आते हैं, जो कि बिल्कुल गलत है। मैक्रो एनवायरनमेंट के लिए पोर्टर्स फाइव फोर्स एनालिसिस नहीं होता है, वो सिर्फ माइक्रो जो हमारा आ अगल बगल की जितनी भी चीज़ें होती हैं या किसी स्पेसिफिक मार्केट से रिलेटेड चीज़ें होंगी, उसके लिए हम लोग पोर्टर्स फाइव फोर्स एनालिसिस का इस्तेमाल कर सकते हैं, बट माइक्रो लेवल के लिए PESTEL Analysis का इस्तेमाल करेंगे। अब देखिए PESTEL Analysis से किस तरीके के क्वेश्चंस बन सकते हैं। सबसे पहली चीज, हर एक जो फैक्टर है इसमें जो जो पॉइंट्स आती हैं, जो जो एक कंपनी को एनालाइज करना पड़ता है, डायरेक्टली आपसे ये भी पूछा जा सकता है कि ये फैक्टर PESTEL Analysis के किसके अंदर आएगा। जैसे पॉलिटिकल में अगर हम लोग देखें तो किसी भी कंट्री में जो पॉलिटिकल स्टेबिलिटी है, हर एक बिजनेस को स्टार्ट करने के पहले सबसे पहले कंपनी इसी चीज़ को देखती है कि जिस देश में वो अपना इन्वेस्टमेंट कर रही है वहाँ पे पॉलिटिकल स्टेबिलिटी है कि नहीं है। प्लस वो देखती है वहाँ पे कितना करप्शन है। अगर किसी कंट्री में करप्शन ज़्यादा होगा तो वहाँ के लोग काम नहीं करना चाहेंगे। अगर आप प्राइवेट सेक्टर में भी बात करेंगे तो प्राइवेट सेक्टर में भी अगर करप्ट लोग आएंगे तो वो भी जल्दी काम नहीं करना चाहेंगे। वो चाहेंगे कि किसी भी तरीके से हम अपने ओवर टाइम को बढ़ाएं, किसी भी तरीके से हम अपनी सैलरी ले रहे हैं और काम कम करें। तो इन चीज़ों को कंपनी एनालाइज करती है पॉलिटिकल फैक्टर्स में। प्लस वो देखती है कि फॉरेन ट्रेड पॉलिसी क्या है। अगर हम उस देश में जाके अगर हम एक्सपोर्ट करना चाहते हैं तो उस प्रोडक्ट का हम कर सकते हैं कि नहीं। ऐसा तो नहीं है उस ट्रेड पे या उस प्रोडक्ट पे बैन लगा दिया गया उस कंपनी में, उस कंट्री में। इन चीज़ों को कंपनी देखती है। फिर देखती है टैक्स पॉलिसी कैसी है। कोई भी देश अगर अपने कंपनी से ज़्यादा टैक्स लेता है तो वहाँ पे इन्वेस्टर्स नहीं जाते हैं। तो इसी तरीके से जो हमारे फंडिंग ग्रांट्स हैं, अगर किसी भी कंपनी को पैसा चाहिए इन्वेस्टमेंट के लिए तो उसको ईजिली मिलेगा कि नहीं मिलेगा, ये सारी चीज़ें अगर एक साथ कंपनी देखेगी तो ये सबसे बेसिक पिलर होता है किसी भी कंपनी के स्टार्टिंग में। सबसे पहले कंपनी को यही देखना पड़ता है कि पॉलिटिकल स्टेबिलिटी है कि नहीं। पॉलिटिकल वे में फुली जब वो कंपनी सेटिस्फाई हो जाती है उसके बाद वो आती है इकोनॉमिक पे। तो इकोनॉमिक वो देखती है कि उस कंपनी, उस कंट्री का जो इकोनॉमिक ग्रोथ है वो कैसा हो रहा है। अगर उस कंट्री में इकोनॉमिक ग्रोथ हो रहा है तभी लोग वहाँ पे हमारे भी ग्रोथ की चांसेस है, लोग हमारे सामान को खरीदेंगे। इसी तरीके से जो इंटरेस्ट रेट बैंक्स चार्ज करते हैं वो कितना करता है, अगर हम लोन्स वगैरह उठाते हैं तो हमको कितना इंटरेस्ट रेट देना पड़ेगा।
प्लस जो इन्फ्लेशन है कंट्री में वो कितना ज़्यादा है, अगर ज़्यादा इन्फ्लेशन होगा तो लोग डिमांड कम करेंगे और हमारे प्राइस के वैल्यू बढ़ने से क्या होता है कि डिमांड किसी प्रोडक्ट की घट जाती है, तो कंपनीज ऐसा नहीं चाहती हैं। जिस देश की करेंसी डगमाडोल होती है, जिसका करेंसी में कोई स्टेबिलिटी नहीं होती, वहाँ पे कंट्री जो कंपनीज है वो कभी भी नहीं जाना चाहती ऐसे कंट्रीज में। प्लस वो देखती है जो डिस्पोजेबल इनकम ऑफ कंज्यूमर है। डिस्पोजेबल इनकम का ये मतलब होता है कि जो कंज्यूमर है वो कितना पैसा खर्च करता है। डिस्पोजेबल का सिंपल मीनिंग होता है कितना पैसा वो खर्च करता है। तो अगर उस देश के लोग ज़्यादा कंजूस होंगे तो वहाँ पे हम उनको हाई रेट्स और अच्छे प्रोडक्ट्स नहीं बेच सकते। इसी तरीके से होता है जो लेबर का कॉस्ट है, अगर हम किसी भी कंट्री में जा रहे हैं और हमको लेबर को बहुत ज़्यादा कॉस्ट देना पड़े, जो भी एम्प्लॉयज़ हम लोग रखते हैं सारा पैसा हमारा उसी में खर्च हो जाए। जैसे अगर आप इंडिया, चाइना और अमेरिका की बात करें तो अमेरिका में सबसे ज़्यादा लेबर कॉस्ट है, इंडिया में उससे कम है और चाइना में सबसे कम है। तो सबसे कम लेबर कॉस्ट चाइना में पड़ता है, उसके बाद इंडिया में, फिर अमेरिका में। तो सबसे पहले जो भी कंपनी है वो कहाँ जाना चाहेंगे, वो चाइना में जाना चाहेंगे। इसीलिए जो चाइना का ग्रोथ है वो बहुत तेज़ी से हो रहा है क्योंकि वहाँ पे चीप लेबर अवेलेबल है। इसी तरीके से जो थर्ड पॉइंट है, जब इन दोनों पॉइंट से कंपनी सेटिस्फाई हो जाएंगी, फिर देखेंगे सोशल फैक्टर्स को। सोशल फैक्टर्स में क्या-क्या चीज़ें आएंगी, पॉपुलेशन ग्रोथ। अगर उस देश में पॉपुलेशन ग्रोथ हो रहा है तो वो इकोनॉमी के लिए अच्छा है। जितनी ज़्यादा पॉपुलेशन होगी उतने ज़्यादा कंज्यूमर हमारे होंगे। तो सोशल फैक्टर्स में इस चीज़ों को देखा जाएगा। प्लस एज डिस्ट्रीब्यूशन हो गया, कल्चरल बैरियर हो गया, कंज्यूमर व्यूज़, किस तरीके कंज्यूमर वहाँ पे कैसी सोच रखते हैं, प्लस वहाँ पे जो वर्क फोर्स है वो किस तरीके के, वहाँ के लोग ज़्यादा काम करना चाहते हैं कि नहीं, किस तरीके के वहाँ पे यंग पॉपुलेशन है कि ओल्ड पॉपुलेशन है, किस तरीके के वहाँ पे हमको इंजीनियर्स मिलेंगे, डॉक्टर्स मिलेंगे या एंटरप्रेन्योर्स मिलेंगे। हर एक चीज़ें कंपनी एनालाइज करेगी, तभी वो परफेक्ट जो हमको इस्टेब्लिशमेंट करने के लिए चीज़ें चाहिए उनको निकाल पाएगी। अब इन तीन फैक्टर से जब कंपनी सेटिस्फाई हो जाएगी तो वो फोर्थ फैक्टर के एनालिसिस करेगी, टेक्नोलॉजिकल फैक्टर। इसमें कंपनी देखेगी कि उस देश में हमको इमर्जिंग टेक्नोलॉजीज मिलेंगे कि नहीं, उस देश की टेक्नोलॉजी कैसी है, वहाँ पे सारी की सारी टेक्नोलॉजीज अवेलेबल हैं कि नहीं, जो भी हमको चाहिए टेक्नोलॉजी, या कॉपीराइट एंड पेटेंट्स का जो रूल है वो कैसा है। इस तरीके की चीज़ें कंपनी टेक्नोलॉजिकल फैक्टर में देखती हैं। प्लस अगर लीगल फैक्टर्स में हम लोग बात करें तो कंपनी के लॉस कैसे हैं, वहाँ पे एम्प्लॉयज़ के लिए कैसे लॉ है, कंज्यूमर प्रोटेक्शन जो है वो कैसा है, किन किन रूल्स को हमको फॉलो करना पड़ेगा उस देश में। जितने ज़्यादा नियम कानून होंगे उतनी ज़्यादा दिक्कत होती है बिजनेस को चलाने में। तो सबसे कम लीगल फैक्टर्स हो, सबसे कम लीगल रेगुलेशन हो, कोई भी कंपनी ऐसे ही देश को चुनना चाहती है। जो हमारी लास्ट होता है उसमें कंपनीज देखती है इन्वायरमेंटल फैक्टर्स को। अगर उस देश का क्लाइमेट ही सूट ना करे, आप वहाँ पे कंपनी जाओ बट वहाँ पे फ्लड आ जाए तो वहाँ पे हमेशा लॉसेस रहेगा, आपके एम्प्लॉयज़ प्रॉपर टाइम पे काम नहीं कर पाएंगे, आपको जो डिमांड है वो हमेशा घटती हुई दिखाई देगी। इसी तरीके से और भी इन्वायरमेंटल पॉलिसीज़ हैं। अगर आपको कहीं पे पेड़ से रिलेटेड कोई सामान बनाना है, आपको पेपर्स बनाने हैं, बट अगर उस देश की जो गवर्नमेंट है वो पेड़ काटने से मना करती है तो आप उस देश में अपना व्यापार नहीं कर सकते। फिर इसी तरीके से कितना हम इनपुट देते हैं, हमको जो भी चीज़ें चाहिए हम उसको दे सकते हैं कि नहीं, हर एक इनपुट जो हमारा अवेलेबल होना चाहिए इन्वायरमेंट में वो है कि नहीं। जैसे किसी को अगर कोयला निकालना है, कोयले से रिलेटेड कंपनी है, तो वो क्या वहाँ के इन्वायरमेंट में वो काम कर सकती है। इस तरह की जो अवेलेबिलिटी है इनपुट्स की वो है कि नहीं वहाँ पे। फिर कॉरपोरेट सोशल रिस्पॉन्सिबिलिटी कितनी ज़्यादा निभानी पड़ेगी। ये सभी चीज़ें जो इन्वायरमेंट से रिलेटेड होंगे हर एक कॉरपोरेट के लिए अलग अलग होती हैं। तो अगर कोई पेपर बनाता है तो उसकी कॉरपोरेट रिस्पॉन्सिबिलिटी ज़्यादा होगी, और जो कंपनी इन्वायरमेंट से रिलेटेड कोई भी काम करेगी उसकी रिस्पॉन्सिबिलिटी हमेशा ज़्यादा होगी किसी भी नॉर्मल कंपनी से जो इन्वायरमेंट से रिलेटेड प्रोडक्ट नहीं बनाती। तो कंपनी इन सारे फैक्टर्स को देखती हैं, इसी से पता चलता है हम अपने कंपनी को किस तरीके से किसी भी देश में या किसी भी जगह पर स्टैब्लिश कर सकते हैं। PESTEL Analysis इसका बेस्ट फॉर्म है। PESTEL Analysis में एक एक फैक्टर्स आप लोगों को ध्यान रखना है, कौन सा फैक्टर किसके अंदर आता है, इससे क्वेश्चंस एग्जाम में आ सकते हैं। चलिए तो अब हम लोग समझते हैं AIDA मॉडल क्या है। AIDA का फुल फॉर्म होता है attention, interest, desire and action. AIDA model किसी भी एडवर्टाइजिंग मॉडल से हम लोग रिलेट कर सकते हैं। ये एक ऐसा एडवर्टाइजिंग मॉडल है जो हर एक कंपनी इस्तेमाल करती है। जब भी वो कोई भी एडवर्टाइजमेंट बनाएगी तो वो AIDA के अनुसार ही बनाती है। AIDA में जो सबसे पहली पॉइंट आती है किसी भी एडवर्टाइजमेंट को बनाने के लिए, वो आती है अटेंशन। सबसे पहली चीज एडवर्टाइजमेंट को बनाते वक्त ये ध्यान रखना होता है कि वो जो एडवर्टाइजमेंट वो आ, आपकी आंखों के नज़र में आए। उस एडवर्टाइजमेंट में कुछ ऐसा होना चाहिए कि आप उस एड पे 10 से 15 सेकंड 20 सेकंड तक टिके रहें। जैसे आपको एक एग्जाम्पल के लिए मैं बताता हूँ कि एयरटेल का एक लड़की ऐड करती थी और उस ऐड से वो लड़की बहुत ही फेमस हो गई। उस लड़की का जो एडवर्टाइजमेंट का तरीका था वो ऐसा था जिसमें अटेंशन बहुत ज़्यादा थी। तो अटेंशन जो तर, हो, जो भी इंसान, जो भी हमारा मॉडल हमारा एडवर्टाइजमेंट करेगा, हम सबसे पहली कोशिश ये करते हैं कि वो पर्सन हमारे अटेंशन को सबसे ज़्यादा इंक्रीज कर सके। हमारे ऐड पे प्रॉपर अटेंशन आना चाहिए। जैसे आप यूट्यूब वगैरह पे ऐड देखते होंगे, बहुत कम ही ऐसे ऐड आपको दिखते होंगे जिसपे आप 5 सेकंड से के बाद ही स्किप करते हैं, वरना सभी लोग यूट्यूब पे पाँच सेकेंड ऐड देख के स्किप कर देते हैं। तो जनरली क्या होता है कि हमारा हर एक ऐड पे अटेंशन नहीं जाता। तो हर एक ऐड बनाने के लिए सबसे पहली चीज़ होती है अटेंशन। जब आपको अटेंशन मिलेगा तभी आगे का AIDA का प्रोसेस आप फॉलो कर सकते हैं। अटेंशन के बाद आता है इंटरेस्ट। किसी ने उस ऐड को अटेंटिव होके देख लिया, वो ऐड का जो कंटेंट है वो बहुत अच्छा लगा, बट वो ऐड जिस चीज़ के बारे में है अगर इंसान को उसमें इंटरेस्ट ही ना है। सपोज आप ऐसी जगह पे तेल बेच रहे हो जहां पे तेल पहले से अवेलेबल है, पेट्रोलियम पहले से अवेलेबल है, या आप वहां पे खाना बेच रहे हो जहां पे लोग बाहर का खाना नहीं खाते, वहां के लोग खुद का खेत से चीज़ें बना के, जैसे गांव में अगर आप बर्गर बेचने जाओगे तो आपको बहुत कम लोग मिलेंगे खरीदने वाले। तो एडवर्टाइजमेंट में जो इंटरेस्ट है आप तभी जगा सकते हैं जब वहां पे लोगों को उस चीज़ की ज़रूरत पड़े, या फिर ऐसा हो सकता है कि वहां पे ज़रूरत नहीं थी बट आपने ऐसा इंटरेस्ट जगा दिया कि उनको लगे कि अगर मैं ये चीज़ नहीं खाया हूं तो मैंने आज तक ऐसा कुछ नहीं खाया। जैसे इंडिया में जब चाय का व्यापार ब्रिटिशर्स ने स्टार्ट किया था तो उन्होंने चाय के लिए जो इंटरेस्ट जगाया था इंडियंस में वो बहुत ही अच्छे तरीके से जगाया था। उन्होंने कहा था कि जो भी हायर ग्रुप के लोग हैं, जो समझदार लोग हैं, वो लोग चाय पीते हैं, इससे क्या होता है, दिमाग तेज होता है। तो इस तरीके की फिलॉसफी लोगों में फैलाई गई ताकि जो चाय का व्यापार है बहुत तेजी से बढ़ाया जा सके। इस इंटरेस्ट के बाद जो नेक्स्ट पॉइंट आती है, इंटरेस्ट भी ले लिया, अटेंशन भी ले लिया, अब क्या है उसकी डिजायर। डिजायर क्या होती है, जो भी इंटरेस्ट उसने लिया अब वो उसके अंदर एक पूरी की पूरी डिजायर पैदा करना चाहिए कि मुझे ये सामान लेना ही है। हमने इंटरेस्ट तो दिखाया, आपका प्रोडक्ट अच्छा है, आपकी ये सारी चीज़ें अच्छी हैं, आपका ऐड भी अच्छा था, सब कुछ मुझे अच्छा लगा, लेकिन मुझे इसकी ज़रूरत महसूस नहीं हो रही है, मुझे ऐसा नहीं लग रहा कि आपने इतना अच्छा प्रोडक्ट बनाया, तो फिर कुछ भी फ़ायदा नहीं होगा अटेंशन और इंटरेस्ट का। तो नेक्स्ट जो थर्ड पॉइंट आती है एडवर्टाइजमेंट में, वो होती है कि आपके अंदर उस चीज़ की नीड को पैदा किया जाए। जैसे आपको कोई ऐसी चीज़ें दिखाई जाए, जैसे सपोज मैं एक माइक इस्तेमाल कर रहा हूँ, तो अगर अलग-अलग तरीके के माइक मेरे पास हैं, बट अगर मुझे ऐसा लगे किसी भी माइक के एडवर्टाइजमेंट को देखकर कि इस माइक के बिना मेरा वीडियो रिकॉर्ड हो ही नहीं सकता, मुझे अगर वीडियो रिकॉर्ड करना है तो मुझे यही माइक चाहिए, तो ये क्या है, एक ऐसी डिज़ायर है जो मेरे अंदर वो कंपनी पैदा करेगी जिससे मैं उस प्रोडक्ट को खरीदने की तरफ आगे बढ़ूंगा। तो इस डिज़ायर को सबसे अच्छे तरीके से तभी बनाया जा सकता है जब कंपनीज वैल्यू भी प्रोवाइड करती हैं जब उनका प्रोडक्ट वैल्यूएबल होता है, वरना जो लोग सिर्फ सेलिंग स्ट्रेटजी पे ध्यान देते हैं वो अटेंशन और इंटरेस्ट के बाद आगे नहीं बढ़ पाते। बहुत सारे आपको मार्केट में लोग चिल्लाते हुए भी दिखते होंगे कि दो रुपए में ये ले लो, दस रुपए में ये ले लो, बट वहाँ पे आप अटेंशन लेके चले जाते हो, बट अब बाद में आप लेते नहीं हो क्योंकि आपका प्रोडक्ट, उनका जो प्रोडक्ट है वो आपको अच्छा नहीं लगता। तो डिज़ायर तभी दिखाया जा सकता है जब प्रोडक्ट में कुछ क्वालिटी हो। एंड लास्ट जो आता है वो आता है एक्शन। जब उस इंसान के अंदर डिज़ायर पैदा हुआ तब वो आपके प्रोडक्ट को खरीदेगा और इस प्रोडक्ट को खरीदने को हम लोग कहते हैं एक्शन। एक्शन जो आपको मनी प्रोवाइड करे। तो AIDA मॉडल में ये चार चीज़ें आती हैं और हर एक स्टेप को एडवर्टाइजमेंट की जो कंपनी है वो बहुत ही अच्छे तरीके से फॉलो करती है। एक्शन के लिए भी आप प्रोडक्ट को खरीदना चाहते हैं, आप जैसे यूट्यूब पे भी देखते होंगे कि जब भी आप सबसे पहले ऐड को देखते हैं तो वो आ जाता है अटेंशन में, फिर अगर आप उस ऐड पे क्लिक कर दें तो वो आ गया आपका इंटरेस्ट। फिर उस ऐड की साइट पे जाके अगर आप उस प्रोडक्ट को सेलेक्ट कर लेते हैं, आप उसको अपने कार्ट में ऐड कर लेते हैं कि मुझे प्रोडक्ट खरीदना है, तो ये आ गया आपका डिजायर। और डिजायर के बाद जब आपने पेमेंट कर दिया तो वो हो गया आपका एक्शन। तो यूट्यूब पे जितने भी ऐड चलते हैं या बिग बिलियन डेज में, तो इस तरीके के मॉडल को बहुत अच्छे तरीके से फॉलो किया जाता है। सबसे पहले ऐड दिखाते हैं, फिर क्लिक करते ही आपको फ्लिपकार्ट या अमेजोन की साइट पे ले जाते हैं, इंटरेस्ट आपका दिख गया तो आपको डायरेक्टली वहाँ पे पहुँचा देंगे, फिर वहाँ पे आपकी डिज़ायर क्रिएट हुई और आपने एक्शन ले लिया। तो AIDA मॉडल को आप लोग समझे होंगे। इसके बाद हम लोग समझते हैं जो New Developments हुए AIDA मॉडल में, AIDA मॉडल में ऐसी क्या कमियां थी जो New Developments में पूरी की गई हैं। देखिए अब हम लोग समझते हैं new developments of AIDA model. देखिए AIDA मॉडल में कुछ ऐसी कमियां थी जो New Developments में पूरी की जाती हैं। AIDA मॉडल को सबसे पहले 1900 में बनाया गया था। हैविस जो पर्सन थे, जो मार्केटर थे, H A W I S, इनका नाम आप लोग याद रखिए, एग्जाम पॉइंट ऑफ व्यू से इंपॉर्टेंट होगा। तो हैविस ने 1900 में AIDA मॉडल दिया था। AIDA मॉडल बहुत ही पुराना है, सभी लोग देख रहे हैं 1900 मतलब लगभग 100 साल से भी ज़्यादा साल, 121 साल बीत चुके हैं AIDA मॉडल को दिए हुए। तो धीरे धीरे AIDA मॉडल में ये रियलाइज़ किया गया कि AIDA मॉडल बहुत ही सिंपल है और हर एक इंडस्ट्री में ही फिट नहीं बैठता। तो कुछ और ऐसे मॉडल दिए गए जो अलग-अलग इंडस्ट्रीज़ को सूट करते हैं। सबसे पहला जो मॉडल दिया गया वो ADKAS model, action, interest, desire, confidence, action and satisfaction. इसमें एक चीज का जो वर्ड है, दो वर्ड इसमें जो ऐड हुए हैं, एक है कॉन्फिडेंस और एक है सेटिस्फैक्शन। तो एक्शन, जब भी कोई भी पर्सन पेमेंट करेगा, एक्शन मतलब हमारा सामान खरीदेगा, उसके पहले उसको हमारे कंपनी में कंप्लीट कॉन्फिडेंस होना चाहिए और हमारे प्रोडक्ट में भी कंप्लीट कॉन्फिडेंस होना चाहिए, तभी वो हमको पेमेंट करता है। इस चीज़ का ध्यान AIDA मॉडल में नहीं दिया गया था।
इसलिए एडवर्टाइजमेंट में अब जब भी एडकास्ट मॉडल लगाया जाता है तो कंपनी अपने बारे में बताती है कि वो कितनी ईयर पुरानी है। आजकल आप लोगों ने बहुत सारे कंपनीज में देखा होगा कि लिखा रहता है कि वर्किंग फ्रॉम हंड्रेड ईयर्स, एक सौ अस्सी साल पुरानी। तो इस तरीके की जो कंपनियां अपना एडवर्टाइजमेंट करती हैं वो आप में कॉन्फिडेंस जगाने के लिए करती हैं कि आप उस कंपनी पे विश्वास कर सकें। फिर जो है एक्शन लेने के बाद अगर हम सेटिस्फैक्शन ना दे सके, सपोज हमने जो सर्विसेज और प्रोडक्ट का पेमेंट लिया है अगर प्रॉपर फॉर्म में हम उसको नहीं दे पा रहे, नहीं पहुंचा पा रहे, तो हम जो भी एडवर्टाइजमेंट करते हैं वो एडवर्टाइजमेंट कुछ ही दिन में फेल कर जाएगा। तो सबसे पहली चीज़ हमको ये ध्यान देनी पड़ती है कि हम वैसा ही ऐड बनाएं जितना हम सेटिस्फाई कस्टमर को कह सक कर सकते हैं। अब सौ रुपए की चीज़ें दिखाएं और उसको दस रुपए का सामान दे तो कोई भी फ़ायदा नहीं है। अगर हम सौ रुपए का उसको एडवर्टाइजमेंट दिखा रहे हैं या सौ पॉइंट्स की चीज़ें हम लोग उसको बेचना चाहते हैं और हम उसको सौ पॉइंट्स की चीज़ें देंगे तभी कस्टमर में सेटिस्फैक्शन जगता है। तो जब भी एडवर्टाइजमेंट बनाना चाहिए तो उस वक्त इस चीज़ पे भी ध्यान देना चाहिए कि बहुत ही ज़्यादा एडवर्टाइजमेंट में नहीं बोलना चाहिए जितना कंपनी नहीं दे सकती। जो सेकंड होता है मॉडल वो होता है रीन मॉडल। रीन मॉडल AIDA मॉडल के किसी भी पॉइंट को नहीं लेता है लेकिन उसी से रिलेटेड है। जैसे अगर आप लोग देखें रीच, तो रीच जो है वो लोगों तक रीच हम कैसे बढ़ा सकते हैं, जब जब हम उनके पास सबसे ज़्यादा एडवर्टाइजमेंट करेंगे। तो एडवर्टाइजमेंट रीच सबसे पहला स्टेप है जो अटेंशन क्रिएट करता है। मतलब हम जब किसी का अटेंशन अपने ऊपर हासिल करते हैं तभी हम उसके दिमाग में रीच कर सकते हैं। फिर होता है इंगेज। इंगेज का जस्ट मतलब है इंटरेस्ट। इंगेज जो है वो इंटरेस्ट के लगभग इक्वल है। और इसी तरीके से होता है एक्टिवेट। एक्टिवेट का मतलब होता है डिजायर पैदा होना। एक्टिवेट मतलब हमने उसको इंगेज अपने में किया और फिर उसके अंदर हमने अपने प्रोडक्ट की जो डिजायर है उसको एक्टिवेट कर दिया। और लास्ट में हम लोग को देखना है ये जो जितने भी स्टेप्स हैं, जो कॉन्फिडेंस, एक्शन और सेटिस्फैक्शन है, ये सभी को हम लोग नर्चर के अंदर ले लेंगे। फिर हम उसको एक बार हमने उसके अंदर अपना इंगेजमेंट हासिल कर लिया, फिर उसके बाद हमने उसको एक्टिवेट कर लिया किसी भी कस्टमर को, तो लास्ट में अगर हम उसको नर्चर करते हैं, जिस तरीके से सेटिस्फैक्शन चाहिए वैसा उसे दें, उससे पेमेंट लें, तो हम अपने एडवर्टाइजमेंट को बहुत ही अच्छे तरीके से फॉलो कर सकते हैं। जो लास्ट में होता है वो नाइट डेज है, N A I T D A S E. Night days का फुल फॉर्म है Need, attention, interest, trust, design, action, satisfaction and evaluation. Nine days में आप देखिए AIDA दो वर्ड पहले से आ रहा है, एन टी और एस ई, ये दो वर्ड ऐड हुए हैं, बट इसमें एक डिफरेंस है, इसमें नीड को पहले रखा गया है अटेंशन से। नाइन डेज मॉडल ये कहता है कि हम अटेंशन बनाने के पहले हमको ये देखना चाहिए कि उस कस्टमर को उसकी नीड है कि नहीं, ये बाद में नहीं देखना चाहिए। डिजायर में हमको डिजायर पैदा नहीं करना, हम वैसा ही अटेंटिव एडवर्टाइजमेंट हमको बनाना चाहिए जैसी कस्टमर की नीड है। अब सपोज कोई अगर कम कैलोरी वाले शुगर को खरीदना चाहता है, तो अगर हम उस तरह का अटेंशन बनाना चाहते हैं तो हमको पहले मार्केट में ये रिसर्च करना चाहिए किस प्रोडक्ट की नीड है, तब उसके लिए हमको एडवर्टाइजमेंट को उसी तरीके से डिज़ाइन करना चाहिए जिस हिसाब से प्रोडक्ट का डेवलपमेंट किया गया है। प्रोडक्ट का डेवलपमेंट करते समय नीड को देखा गया होगा, तो उस वक्त कंपनी ने जो जो चीज़ों को एनालाइज किया है वो हम लोग अपने एडवर्टाइजमेंट के नीड के उसमें दिखा सकते हैं। जैसे कई कंपनियों का आप लोग ने आजकल ये देखा होगा कि वो एडवर्टाइजमेंट करते समय ये बताती हैं कि अगर ये चीज़ आपके पास आ गई तो आपकी लाइफ में सब कुछ अच्छा हो जाएगा। जैसे टाटा स्काई का आप लोग ने देखा होगा प्रचार कि उसमें ये लिखा रहता था कि इसको लगा डाला तो लाइफ झिंगा लाला। तो सबसे पहले आपको उस चीज़ की नीड को, आपके अंदर उस चीज़ की नीड को पैदा किया जाता है। फिर उसके बाद अटेंशन, इंटरेस्ट सेम उसी तरीके से होता है। फिर होता है ट्रस्ट। ट्रस्ट एक इक्विवेलेंट चीज़ है इंगेजमेंट या कॉन्फिडेंस के। कॉन्फिडेंस जो हमारा एडकास मॉडल का वो ट्रस्ट के इक्विवेलेंट है। मतलब इंटरेस्ट के बाद पर्सन को कॉन्फिडेंस के जगह जो इसमें डिजायर रहता है एडकास में, डिजायर के बाद कॉन्फिडेंस, तो यहाँ पे इंटरेस्ट के बाद ही ट्रस्ट को ले आया गया है। फिर ट्रस्ट के बाद डिजाइन। किसी भी एडवर्टाइजमेंट की डिजाइन ऐसी होनी चाहिए कि कस्टमर उस पर एक्शन लेते समय बिल्कुल भी ना सोचे। जैसे जब उसको पेमेंट करना है तो वो एक वेबसाइट पर अगर पेमेंट करता है तो उसको भरोसा रहता है। प्लस प्रोडक्ट के बारे में जिस तरीके की अच्छी पिक्चर्स दिखाई जाती हैं, या आप लोगों ने कई बार कपड़े वगैरह खरीदे होंगे, वहाँ पे भी देखा होगा कि जो कलर आपको कपड़े का दिखता है वो एक्चुअली मिलता नहीं है। तो इस तरीके की चीज़ें जो रहती हैं वो कि क्यों दिखाई जाती है, ताकि उस ऐड का जो डिज़ाइन है वो आपको बहुत अच्छा लगे तो आप पेमेंट बहुत जल्दी कर देंगे। तो इस तरीके से आपको बेवकूफ़ बनाया जाता है। उसके बाद लास्ट में देखा जाता है कि सेटिस्फैक्शन जो लेवल है उसका हम लोग इवेलुएशन कर रहे हैं कि नहीं। बट अगर आपको ऐसा डिज़ाइन दे के प्रोडक्ट दे दिया गया जिसमें आपका सेटिस्फैक्शन जीरो है, तो नाइन डेज मॉडल का तो कोई इस्तेमाल नहीं हुआ, हमने तो एक गलत तरीके से अपने प्रोडक्ट को बेचा। तो नाइन डेज मॉडल में डिज़ाइन पे भी फोकस किया जाता है, इस बात को ध्यान रखिए।
ये जो तीनों मॉडल हैं इनके फुल फॉर्म्स आपको अच्छे से याद होने चाहिए और इसमें कोई भी चीज़ें अगर आपको बनेंगी क्वेश्चन तो यही बनेगा कि कौन सा मॉडल किस चीज़ के लिए इस्तेमाल होता है। जैसे एडकास की अगर हम लोग बात करें तो कार इंडस्ट्रीज जो है वो अधिकतर आपको कॉन्फिडेंस दिखाती हैं कि आप ड्राइविंग टेस्ट ले लीजिए, आप जाके देखिए कि कैसा आपको लग रहा है, खुद लग रहा है, अच्छा लग रहा है कि नहीं। जो रीन मॉडल है ये आपको डिजिटल मार्केटिंग में दिखेगा। सबसे पहले अपनी रीच बढ़ाई जाती है, फिर इंगेजमेंट किया जाता है, फिर एक्टिवेट करते हैं, फिर उसके बाद जो यूट्यूब चैनल्स हैं वो आपको नर्चर करते रहते हैं, ऑल द टाइम आपको कुछ ना कुछ वीडियोस देते रहेंगे। तो ये रीन मॉडल यूट्यूब या कोई भी ऐसी जो आज के समय में डिजिटल मार्केट है वो उसको फॉलो करता है। फिर नाइट डेज जो मॉडल है, नीड अटेंशन, ये जैसे फूड की इंडस्ट्री हो गई जो डेली इस्तेमाल में आने वाली चीज़ है, वो नाइट डेज मॉडल को फॉलो करती है। वो लोग नाइट डेज के हिसाब से अपने एड्स को बनाएंगे। तो इन सभी चीज़ों को आपको पता होना चाहिए। Night days regular industries follow करेंगी, एड कास्ट जहां पे आप महंगे सामान खरीदते हैं, और रीन जो हमारी डिजिटल मार्केट है। चले अब हम लोग समझते हैं Planning Commission को। Planning Commission हमारे देश में जो भी पंचवर्षीय योजनाएं आज तक 2017 तक फॉलो हो रही थी, उन सभी को 12 पंचवर्षीय योजनाओं को Planning Commission ने ही बनाया है। तो Planning Commission क्या था और Planning Commission का डिमोलिशन करके अब एक नई बॉडी को बनाया गया है, NITI Aayog. इन दोनों चीजों के बारे में हम लोग इस लेक्चर में समझेंगे। नेक्स्ट वीडियो में जब मैं आपको 12 पंचवर्षीय योजनाएं पढ़ाऊंगा, उनसे रिलेटेड जो भी हमारे इंपॉर्टेंट फैक्ट है वो नेक्स्ट वीडियो में आएंगे। तो उसके लिए Planning Commission और NITI Aayog के बारे में फुली आपको पता होना चाहिए। तो एक एक करके दोनों को हम लोग समझते हैं। सबसे पहले हम लोग बात करते हैं Planning Commission की। तो देखिए, Planning Commission की स्टार्टिंग हुई थी इंडिया में एम विश्वेश्वरैया, सर एम विश्वेश्वरैया को सभी लोग जानते होंगे। इन्हीं के नाम पे इंजीनियर्स डे मनाया जाता है 15 सितंबर को। जो भी मेरे व्यूअर्स इंजीनियर्स हैं वो लोग जानते होंगे इंजीनियर्स डे 15 सितंबर को मनाया जाता है। और इंजीनियर्स डे जो हमारे एम विश्वेश्वरैया जी हैं, इनका फुल नेम की अगर हम लोग बात करें तो मोक्ष गुंडम विश्वेश्वरैया जी, ये मैसूर के दीवान थे और इन्होंने कृष्णा सागर डैम बनाया है। तो ये ही एक ऐसे इंजीनियर थे जिन्होंने रिसर्च की थी प्लान्ड इकोनॉमी फॉर इंडिया के ऊपर, और इन्होंने एक बुक लिखी, लिखी थी 1934 में, प्लान्ड इकोनॉमी फॉर इंडिया। यहाँ से ही इंडिया में Planning Commission की जो बेस है वो स्टार्ट होने लगी। इंडिया के लोग ये बात करने लगे कि इंडिया की जो इकोनॉमी है उसको प्लान्ड वे में चलाना चाहिए, क्योंकि रसिया पहले से ही Planning Commission अपना बना चुका था और अपने इकोनॉमी को प्लान्ड वे में चलाता था। तो सेम उसी कॉन्सेप्ट को, क्योंकि जब इंडिया का जो फ्रीडम का जो रेवोल्यूशन है, जो इंडियन हमारा नेशनलिज्म हुआ था, तो रसिया से लोग बहुत ज़्यादा इन्फ्लुएंस थे। रशियन रेवोल्यूशन जो है उसी तरीके से इंडियन रेवोल्यूशन भी हुआ है। वहाँ पे क्या था कि वहाँ के लोग जिस तरीके से फाइट कर रहे थे मजदूरों के लिए और किसानों के लिए, उसी तरीके से इंडिया में भी अंग्रेज लोग किसानों का जो हित है उसकी रक्षा नहीं करते थे और उनका सिर्फ शोषण करते थे। तो उसी के हिसाब से इंडिया में प्लान्ड इकोनॉमी की बात की जाती थी कि ब्रिटिशर्स को प्लान्ड इकोनॉमी भारत में लागू करनी चाहिए। सबसे पहले जो है 1934 में एक बुक लिखा planned economy for India, M Visvesvaraya ji ने इसकी बात की थी। इस बात को आप लोग ध्यान रखिएगा। नेक्स्ट जो पॉइंट आती है वो आती है नेशनल प्लानिंग कमेटी एक्चुअली बनी कब। बात तो बहुत पहले से की जा रही थी, बट नेशनल प्लानिंग कमेटी 1938 में बनी। 1938 मतलब चार साल बाद जब ये सारी बातें स्टार्ट हुई तो नेशनल प्लानिंग कमेटी बनाई गई और गवर्नमेंट ऑफ इंडिया जो एक्ट है 1935 का, उसके बाद से सभी लोगों को पता होगा कि जो हमारे देश की आज़ादी थी वो लगभग तय हो गई थी और भारत में बहुत सारे जो राइट्स हैं उन लोगों को दिए जाने लगे। तो उसी वक्त नेशनल प्लानिंग कमेटी का भी गठन किया गया 1938 में। फिर एक क्वेश्चन और आता है कि गवर्नमेंट ऑफ इंडिया ने फॉर्मली Planning Commission को कब सेटअप किया। तो Planning Commission का जो सेटअप है वो 15 मार्च 1950 को हुआ है। 26 जनवरी को सभी लोगों को पता होगा, 26 जनवरी 1950 को हमारे देश का जो कॉन्स्टिट्यूशन है उसको लागू किया गया है। कॉन्स्टिट्यूशन लागू होने के बाद 15 मार्च 1950 को जो गवर्नमेंट ऑफ इंडिया है इसने Planning Commission को सेटअप किया। अब Planning Commission का काम था कि ये इंडिया में एक प्लान्ड इकोनॉमी लेके आया कि किस वक्त हम लोग को किस कितने चीज़ों पे ध्यान देना है और कौन-कौन सी चीज़ों को भारत में हम लोग को हटाना है। तो Planning Commission के जो टोटल सेवन पिलर्स थे उस वक्त थे हाई ग्रोथ लाना कंट्री में, फिर था रूरल डेवलपमेंट गांव का विकास, फिर था एग्रीकल्चर का डेवलपमेंट, फिर था इंडस्ट्रियल डेवलपमेंट, इकोनॉमिक इक्वालिटी जो गरीब और अमीर है दोनों एक समान हो, बहुत ज़्यादा डिफरेंस नहीं होना चाहिए, फिर एम्प्लॉयमेंट रोजगार पैदा करना और पावर्टी रिडक्शन। तो जो भी हम लोग पंचवर्षीय योजनाएं पढ़ेंगे ये टोटली इन्हीं सेवन पिलर्स पे बेस्ड थी। जो भी Planning Commission योजनाएं बनाता है वो सोशलिस्ट होके बनाता है, मतलब समाज के उद्धार के लिए बनाता था। 2017 तक जो भी हमारी योजनाएं लागू हुई हैं वो सोशलिस्ट फॉर्म में पूरे देश को लेकर के बनाई गई हैं। इन सभी चीज़ों को 12 पंचवर्षीय योजनाएं जब हम लोग पढ़ेंगे तो एक एक पॉइंट को मैं क्लियर करूंगा। इस बात को आप लोग अच्छे से समझ लीजिए। Planning Commission ने देश की जो हमारी ग्रोथ है 19 अगर 47 से बात करें और 2017 तक, तो लगभग आप देख सकते हैं 70 साल से भी ज़्यादा 70 सालों तक Planning Commission ने ही देश को संभाला है। तो हर एक चीजें Planning Commission के अकॉर्डिंग ही देश में बनी है और जो भी गवर्नमेंट इंडिया में आती है उसको Planning Commission के ही रूल्स को फॉलो करना पड़ता है। अब देखिए, Planning Commission का डेवलपमेंट हुआ, Planning Commission का इस्टेब्लिशमेंट हुआ 15 मार्च 1950 को। अब क्या होता है, नेशनल डेवलपमेंट काउंसिल बनाई जाती है। नेशनल डेवलपमेंट काउंसिल क्या करेगी, 6 अगस्त 1952 को नेशनल डेवलपमेंट काउंसिल बनाई गई और इसका काम था कि Planning Commission जो भी चीज़ें बनाता है क्या हम उसको इम्प्लीमेंट कर सकते हैं कि नहीं, क्योंकि Planning Commission तो बता देगा कि हमको ये चीज़ें अचीव करनी चाहिए, इन 5 सालों में हमको ये काम करना चाहिए, but national development council decide करेगा कि क्या ये चीज़ें संभव हैं, क्या देश के पास इतना पैसा है या इस तरीके की पॉलिसी को इम्प्लीमेंट कर सकते हैं। तो ये क्वेश्चन आता है कि Planning Commission को फाइनल अप्रूवल कौन देता था, तो नेशनल डेवलपमेंट काउंसिल देती थी और नेशनल डेवलपमेंट काउंसिल का गठन 6 अगस्त 1952 को किया गया था। जो नेक्स्ट पॉइंट है वो है Planning Commission ने टोटल 12 पंचवर्षीय योजनाएं बनाई हैं और पंचवर्षीय योजनाओं का जो कॉन्सेप्ट है ये यूएसएसआर से लिया गया है। 5 साल के हमको प्लानिंग करनी चाहिए, ये कॉन्सेप्ट लिया गया यूएसएसआर। यूएसएसआर सभी लोग जानते होंगे, जो सोवियत संघ था पहले 1992 के पहले उसको यूएसएसआर बोलते थे, अभी वो रशिया हो गया, सोवियत संघ टूट चुका है। तो सोवियत यूनियन का जो कॉन्सेप्ट था उस वक्त, तो 5 साल की प्लानिंग करते थे अपने देश की और उसी हिसाब से वो लोग सारी चीजें बनाते थे। तो ये जो 12 पंचवर्षीय योजना है, सबसे पहली पंचवर्षीय योजना 1951 में लागू की गई और लास्ट पंचवर्षीय योजना 12वीं पंचवर्षीय योजना खत्म हुई थी 2017 में। ये दोनों पॉइंट को आप लोग याद रखिए। फिर जो लास्ट पॉइंट है Planning Commission की, वो है Planning Commission को गवर्नमेंट ऑफ इंडिया ने NITI Aayog से रिप्लेस किया है 1 जनवरी 2015 को। अब इस बात को याद रखिए, आप लोग 2017 मत याद कर लीजिएगा कि 2017 तक चला है हमारा पंचवर्षीय योजना 12वीं, तो 2017 में बनाया गया होगा। नहीं, NITI Aayog को 1 जनवरी 2015 से ही बना दिया गया था। लगभग 2 साल NITI Aayog अपना काम करती रही और उसके बाद 2018 से जो हमारा साल चल रहा है, अब ये NITI Aayog के प्लानिंग के हिसाब से चल रहा है। अब यहाँ पे 5 साल के प्लानिंग को नहीं लाया जाता है, अब लॉन्ग टर्म प्लानिंग को लाया जाता है। तो इसके बारे में हम लोग बात करते हैं NITI Aayog के। चले, Planning Commission के बाद अब हम लोग बात करते हैं NITI Aayog की। नीति का फुल फॉर्म होता है national institute for transforming India.
Planning Commission के ही तरह ये भी एक थिंक टैंक है, ये भी देश के लिए पॉलिसी ही बनाता है। बट Planning Commission को इसलिए डिमोलिश कर दिया गया क्योंकि Planning Commission सिर्फ सेंट्रल के जो गवर्नमेंट है उसके लिए पॉलिसीज बनाता था, मतलब वो पूरे देश के लिए पॉलिसी बनाता था और उसका रिकमेंडेशन देता था सेंट्रल गवर्नमेंट को। NITI Aayog क्या करता है, देश के लिए पॉलिसी बनाता है, बट इसमें केंद्र सरकार और सेंट्रल जो स्टेट गवर्नमेंट है दोनों के रिप्रेजेंटेटिव होते हैं। जैसे अभी जीएसटी में क्या होता है, एक बार में टैक्स कलेक्ट किया जाता है, उसमें आईजीएसटी भी होता है, सीजीएसटी भी होता है और उसमें स्टेट का जीएसटी भी होता है। तो ये सारी चीजें उसी तरीके से NITI Aayog को भी बनाया गया है कि किस जो स्टेट्स हैं उनका भी कंट्रीब्यूशन देश की जो नीति है उसमें हो सके। Planning Commission में क्या होता था, सेंट्रल अपने हिसाब से नीतियां बना लेता था, Planning Commission की चीजें लागू कर देता था, बट हर एक स्टेट को कुछ ना कुछ समस्या रहती थी। वो लोग बोलते थे ये जो पॉलिसी वो हमारे स्टेट में उतना अच्छे से काम नहीं कर रही। तो ये सारी चीज़ों को पूरी तरीके से ख़त्म किया जा सके इसीलिए NITI Aayog को लाया गया। अब NITI Aayog क्या करता है कि ये स्टेट्स के साथ मिलके और सेंट्रल गवर्नमेंट को लेके पूरे पॉलिसी को बनाता है। और ये नॉर्मल पाँच साल के पॉलिसीज नहीं होती हैं, ये टोटल पंद्रह साल की पॉलिसीज बनाता है। तो NITI Aayog को आप लोग समझे होंगे Planning Commission में क्या कमियां थी, NITI Aayog को लाया गया और एक जनवरी 2015 को NITI Aayog को बनाया गया। जैसे हम लोग ने पीछे बात की, इन सभी पॉइंट्स को आप लोग याद रखें। एग्जाम में इतने छोटे छोटे पॉइंट से कई बार क्वेश्चन आते हैं और टीसीएस में तो बहुत ज़्यादा आते हैं। तो NITI Aayog से बहुत क्वेश्चन आएंगे और आते ही रहेंगे। ये एक नई बॉडी है, NITI Aayog को बिल्कुल ध्यान से आप लोग समझिएगा। फिर देखिए जो NITI Aayog है, इस वक्त अगर हम लोग बात करें तो NITI Aayog का जो मॉडल है, NITI Aayog का जो चेयरमैन होता है वो प्राइम मिनिस्टर होता है। अभी के समय में प्राइम मिनिस्टर नरेंद्र मोदी जी हैं। नरेंद्र मोदी जी के बाद जो भी हमारे पीएम बनेंगे वो हमारे चेयरमैन हो जाएंगे NITI Aayog के। फिर अगर वाइस प्रेसिडेंट की बात करें NITI Aayog के, तो आज के समय में वाइस प्रेसिडेंट है राजीव कुमार जी। वाइस प्रेसिडेंट को प्रधानमंत्री ही चुनते हैं, वाइस प्रेसिडेंट का इलेक्शन कोई और नहीं करता है। प्रधानमंत्री डायरेक्टली NITI Aayog में वाइस प्रेसिडेंट का चुनाव करते हैं और NITI Aayog के हेड या चेयरमैन कहें तो प्रधानमंत्री ही होते हैं। तो NITI Aayog जो भी चीजें बनाएगा वो प्रधानमंत्री के अंडर रह के बनाएगा। बट Planning Commission में ऐसा नहीं था। Planning Commission जो भी नीतियां बनाता था वो इंडिपेंडेंट रह के बनाता था और नेशनल डेवलपमेंट काउंसिल उसको फाइनल अप्रूवल देता था। नेशनल डेवलपमेंट काउंसिल का जो हेड होता था वो प्रधानमंत्री होता था, बट वहां पे इनडायरेक्टली प्रभाव जो है वो Planning Commission के ऊपर था।
मतलब जो प्रधानमंत्री था वो नेशनल डेवलपमेंट काउंसिल का हेड होता था और नेशनल डेवलपमेंट काउंसिल अप्रूवल देता था Planning Commission के जो भी प्लान्स है उसको। बट यहाँ NITI Aayog में डायरेक्टली हेड बना दिया गया प्रधानमंत्री को, सब काम प्रधानमंत्री के अंडर ही होगा, जैसा वो चाहेंगे वैसी प्लानिंग होगी। तो एक तरीके से ये गलत है, एक इंडिपेंडेंसी जो थी Planning Commission की वो छीन चुकी है। बट कुछ इस हर एक चीज़ के कुछ बेनिफिट्स होते हैं और कुछ डीमेरिट्स होते हैं। तो बेनिफिट्स इसके ये हैं कि इसमें स्टेट गवर्नमेंट जो है वो भी अपना पार्टीशन, अपना जो पार्ट है वो दे सकती है, स्टेट गवर्नमेंट का जो कंट्रीब्यूशन वो इसमें आ सकता है। तो NITI Aayog का सबसे बड़ा बेनिफिट की अगर बात करें तो स्टेट गवर्नमेंट का जो कंट्रीब्यूशन वो देश के पॉलिसीज में होता है। फिर इसी तरह अगर हम लोग बात करें लास्ट पॉइंट में, अमिताभ कांत इस वक्त सीईओ हैं, chief executive officer. Chief executive officer जो है अमिताभ कांत जी, ये एक आईएएस है, इनको याद रखिएगा। और हमारे जो वाइस प्रेसिडेंट है वो राजीव कुमार जी हैं। इन दोनों बातों में कभी कंफ्यूज नहीं होएगा। राजीव कुमार और अमिताभ कांत ये दोनों कई बार आपको ऑप्शंस में मिलेगा और इसमें बहुत सारे क्वेश्चन, यही सेम क्वेश्चन कई बार अभी आरआरबी एनटीपीसी के एग्जाम में कई शिफ्ट में पूछा गया था कि चेयरमैन कौन है NITI Aayog का, फिर जो हमारे वाइस प्रेसिडेंट है वो कौन है, फिर इसी तरीके से अमिताभ कांत ये हमारे सीईओ हैं कि चेयरमैन है। एक ही क्वेश्चन को कई तरीके से पूछा गया था, इसलिए सेकेंड पॉइंट को बिल्कुल अच्छे से याद रखिए। अगर इस तरह का एग्जाम में क्वेश्चन आता है तो बिल्कुल सही होना चाहिए। देखिए अब हम लोग बात करते हैं NITI Aayog किस तरीके के इनिशिएटिव को लिया है। 2017 के बाद से 2018 से जो NITI Aayog ने 15 साल का प्लान चालू किया है, तो ये 15 ईयर का जो रोड मैप है इसमें NITI Aayog ने क्या क्या लिया है। तो सबसे पहली योजना ली है अमृत योजना। अमृत योजना क्या है, गांव-गांव तक हर जगह अर्बन प्लानिंग को बढ़ाना, मतलब जो भी हमारे अर्बन जो हमारे शहर हैं वहाँ पे शहरों का ऐसा विकास करना है जहाँ पे पानी की फैसिलिटी हो, वहाँ पे रहने के लिए अच्छे घर हो। जैसे प्रधानमंत्री कई बार बात करते हैं कि 2022 तक हमको देश में बहुत सारे घर बनाने हैं, 2 करोड़ घर बनाने हैं। तो इस तरीके की बातें किसके तहत की जाती हैं, अमृत योजना के तहत। अमृत योजना में लोगों को पानी भी जगह जगह पहुंचाना का जो काम है इसका भी इनिशिएटिव लिया गया है। इसी तरीके से अटल इनोवेशन मिशन है, इसमें हर जगह जो भी हमारे गांव है वहाँ पे किस तरीके जो स्मॉल जो हमारे इंडस्ट्रीज हैं उनमें हम लोग इनोवेशन ला सकते हैं, किस तरीके से नई टेक्नोलॉजी के तरफ देश बढ़ सकता है, इस पे ध्यान दिया जाता है। फिर होता है मेडिकल एजुकेशन रिफॉर्म।
जो हमारे मेडिकल एजुकेशन, जो डॉक्टर्स हैं, इनमें कोई रिफॉर्म आना चाहिए। सभी लोग पता है कि हॉस्पिटल्स की देश में बहुत कमी है, तो डॉक्टर्स ही कम है तो हॉस्पिटल्स कहाँ से आएंगे? जब डॉक्टर्स बनेंगे तभी हॉस्पिटल ज़्यादा देश में बन सकते हैं। फिर इसी तरीके से एग्रीकल्चर रिफॉर्म, अभी किसान से रिलेटेड जितने भी आंदोलन हुए, ये एग्रीकल्चर रिफॉर्म जो भी फार्मर बिल लाया गया है, ये सब NITI Aayog के इनिशिएटिव के ही द्वारा लाया गया है। तो ये सभी चीज़ें प्रधानमंत्री के अंडर ही होती हैं, जो भी प्रधानमंत्री चाहते हैं वैसी नीतियाँ NITI Aayog बनाता है। फिर देखिए अब इसमें बहुत और भी चीज़ें आती हैं, जैसे आप लोग फार्मर फ्रेंड फ्रेंडली रिफॉर्म, ये सब जो चीज़ें हैं ये सब एग्रीकल्चर रिफॉर्म के अंदर आ जाता है। तो कृषि सुधार पे बहुत ज़्यादा बल देता है, मेडिकल रिफॉर्म पे बहुत ज़्यादा बल दिया गया है। प्लस इसके बाद भी जो भी नई नई हमारी स्कीम्स आ रही हैं, इसके बारे में हम लोग आने वाले लेक्चर में बात करेंगे। जो भी हमारी गवर्नमेंट स्कीम एग्जाम के लिए इंपॉर्टेंट है, उन सभी गवर्नमेंट स्कीम को भी हम लोग समझेंगे। NITI Aayog उन पे भी काम करता है। बट ये जो पंद्रह ईयर का रोड मैप है, इसमें जो मेजर चीज़ें ली गई हैं ये यही ली गई हैं। सबसे पहला किसानों का उद्धार, फिर डिजिटल इंडिया पे हम लोग को फोकस करना है, अमृत योजना मतलब शहरों का अच्छा ट्रांसफॉर्मेशन होना चाहिए। फिर जो है जो किसान वगैरह इनके जो भी बिल्स आ रहे हैं ये उनके हिसाब से होने चाहिए, उन मतलब उनको उससे फ़ायदा होना चाहिए किसानों को। फिर देखिए लैंड को लीज पे देने के लिए भी मॉडर्न लैंड लीजिंग लॉ भी लाया गया है कि लैंड को किस तरीके से लीज पे देना चाहिए। इस तरीके के सारे इनिशिएटिव NITI Aayog ले रहा है। तो NITI Aayog बहुत ही लॉन्ग टर्म के लिए जो भी हमारे इंडिया में जो इनिशिएटिव्स लेने चाहिए, जो जल्दी नहीं हासिल किए जा सकते थे, उनको पंद्रह सालों में, पहले पंद्रह सालों में इन चीज़ों को हासिल करने की कोशिश कर रहा है। I hope NITI Aayog आपको अच्छे से समझ में आ गया होगा। इस लेक्चर से रिलेटेड जितनी भी पॉइंट्स थे मैंने आपको बिल्कुल अच्छे से समझाई हैं। आपको अगर किसी भी पॉइंट में डाउट होता है तो आप कमेंट बॉक्स और टेलीग्राम चैनल पे पूछ सकते हैं। मैं सभी कमेंट्स और टेलीग्राम चैनल पे सभी मैसेजेस का रिप्लाई देता हूं। Thank you for watching my video. मिलते हैं हमारे नेक्स्ट लेक्चर में, तब तक के लिए जय हिंद।